Everyone, Sat Sri Akal, how are you all? This is Rupinder. Welcome back to your channel Life Skill with Rupinder. आज का जो टॉपिक है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। हर पेरेंट की कंप्लेंट रहती है कि उनका बच्चा बात नहीं सुनता, kids do not listen to their response. तो हमें क्या करना चाहिए? सबसे पहले तो आपको ये पता करना पड़ेगा बच्चा सुनता क्यों नहीं है। कई बार क्या होता है ना, बच्चे अपने डेवलपमेंट स्टेज में होते हैं, जब बहुत छोटे होते हैं ना, तो बच्चों का जो होता है ना अटेंशन स्पैन बहुत छोटा होता है। बच्चे थोड़ी देर के लिए बात मतलब देखते हैं या सुनते हैं, फिर एकदम डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं। तो आप ये समझिए, जो छोटे बच्चे हैं उनको शॉर्ट स्पैन का उनका अटेंशन टाइम होता है रादर देन एडल्ट्स। एडल्ट्स के कंपैरिजन में वो कम टाइम अटेंशन आपको पे करेंगे। सेकेंड इंपॉर्टेंट पॉइंट is, ऐसा तो नहीं है कि आप कुछ भी समझा रहे हैं बच्चे को या बता रहे हैं, उस टाइम उसके सामने डिस्ट्रैक्शन हो, जैसे कि उसके हाथ में मोबाइल हो या कहीं से नॉइस आ रहा हो, टीवी चल रहा हो, या कहीं कोई भी तरीके का डिस्ट्रैक्शन हो सकता है। जैसे बच्चा किसी और चीज़ में इंटरेस्टेड है, खेल में लगा है, लेकिन आप उसे कुछ समझाने की कोशिश कर रहे हैं या उसे कुछ बता रहे हैं, तो वो भी बहुत बड़ा डिस्ट्रैक्शन हो सकता है, बच्चों का ना सुनने का कारण हो सकता है। Another one is lack of understanding. कभी कभी क्या होता है ना, बच्चा जब छोटा है या बड़ा है, अगर आप उसे उसकी लैंग्वेज में समझाएं या कॉन्सेप्ट उसके लिए उतना मुश्किल है जो आपकी बात नहीं समझ पा रहा, आपको इजी लैंग्वेज में बच्चे को समझाना पड़ेगा। ये नहीं है कि छोटा बच्चा है तो आप उसे बहुत कॉम्प्लेक्स लैंग्वेज में समझा रहे हैं। एज अकॉर्डिंगली आपको बच्चों को समझाना पड़ेगा। छोटा है तो इजी वे में समझाइए, जैसे जैसे बड़ा होता है आप उस तरीके से उसके साथ लैंग्वेज यूज़ कर सकते हैं। अनदर वन is, fourth क्या है कि बच्चे जो है ना कभी कभी अपनी बाउंड्रीज़ को टेस्ट करने लगते हैं। वो क्या होता है ना, बच्चे को ना हमेशा फ्रीडम चाहिए। बच्चों को लगता है कि मैं जो कर रहा हूँ वो ठीक है, मुझे ज़्यादा रोका ना जाए, मुझे ज़्यादा टोका ना जाए।
अपने क्लासेस जो
बच्चों को क्या लगता है कि जो कभी कभी वो अटेंशन लेने के लिए भी ना अपनी बाउंड्रीज क्रॉस करने की कोशिश करता है। वो या तो उसको अटेंशन सीकिंग है, या वो चाहता है कि मैं जो मेरे पेरेंट्स कह रहे हैं मैं उस बाउंड्री में बंधा हुआ ना रहूं, मैं अपने आप को फ्री रखूं। तो उस कारण से भी बच्चा ये काम कर सकता है। अनदर इम्पॉर्टेंट पॉइंट is, बच्चा कभी कभी इमोशनली भी बहुत परेशान है। इमोशनली का मतलब कि बच्चा जैसे बहुत टायर्ड है या हंग्री है या अभी अभी स्कूल से आया है और आपने उसे 1000 क्वेश्चन पूछने चालू कर दिए, या बच्चा हंग्री है लेकिन आप फिर भी उसे पढ़ाते जा रहे हो, तो ऐसे नहीं होता। उस टाइम बच्चा वाकई में नहीं सुनेगा क्योंकि वो ऑलरेडी बहुत थका हुआ है। तो try to give rest to kids, बच्चों को थोड़ा आराम करने दीजिए। अगर आप पढ़ा रहे हैं तो बीच बीच में बच्चों को ब्रेक्स दीजिए। अनदर वे is, बच्चे को ना कभी भी कॉम्प्लेक्स चीज़ें ना बताएं। अगर कुछ भी समझाना है, अगर कॉम्प्लेक्स भी है तो उसे ईजी वे में समझाइए। लैक ऑफ इंटरेस्ट भी हो सकता है कभी कभी बच्चों का। आपने कुछ बच्चे को समझाया लेकिन बच्चे को लग रहा है ये मेरा यूज़फुल नहीं है, ये मेरा काम का नहीं है, ये मेरे को किसी काम में नहीं आएगा, तो बच्चा नहीं उस चीज़ को समझना चाहता है, तो वो हो जाता है लैक ऑफ इंटरेस्ट हो जाता है बच्चों का।
मेरा क्लास।
क्योंकि उसे लग रहा है ये चीज़ मेरी यूज़फुल नहीं है तो मैं उसे क्यों समझूँ या मैं ये क्यों करूँ। आपको बच्चे को कुछ भी समझाने से पहले उसका इंटरेस्ट डेवलप करना चाहिए। और सबसे इम्पॉर्टेंट, अब आप पूछेंगे कि बच्चे को हम लोग कैसे सुनने वाला बनाएं, मतलब कैसे वो हमारी बात सुने। तो सबसे पहले आपको अगर बच्चे को कुछ भी समझाना है तो बच्चे से आई कांटेक्ट बनाइए, उनसे डिस्ट्रैक्शंस को दूर रखिए। बच्चों को जब आप आई कांटेक्ट रख के बोलते हैं ना कुछ, तो वो बात समझने की कोशिश करता है। हर चीज़ को इजी वे में समझाने की कोशिश कीजिए। बच्चे को पढ़ाते समय या कुछ भी समझाते समय उनको ब्रेक्स दीजिए, रेस्ट दीजिए, ताकि वो फ्रेश माइंड से आपकी बात समझ सके। बच्चों को कुछ नहीं, बस अटेंशन चाहिए होता है। आप उनके लिए अच्छे लिसनर बनिए। If you listen to them, they will start listening to you. बच्चों को एक अच्छा लिसनर बहुत पसंद होता है जो उनकी सारे दिन की बातें सुने, हर चीज़ सुने, आप वो क्या बताना चाहते हैं। अगर आप ऐसा करेंगे तो 100% बच्चा आपके लिए सुनेगा। I hope you all understand what I said, and if you like my videos and want to listen more videos like this, please give me thumbs up and share my videos to your friends and family. And I hope to see you again tomorrow. Bye.